Real hero, real fighter, Parsi ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ, वीरेंद्र कुमार बास्के, ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ सन 1855 के संताल हूल भारत का पहला स्वतंत्रता आंदोलन था। एक तरफ वीर शहीद सिदो मुर्मू के नेतृत्व में पारंपरिक तीर धनुष से लैस संताल थे, तो वहीं दूसरी ओर अंग्रेजों की विशाल सैनिक आधुनिक हथियार, बंदूक और गोलों से लैस थे। अपनी मातृभूमि अर्थात जल, जंगल और जमीन के प्रति प्रेम और साहस का ही नतीजा ही था कि परंपरागत एवं मामूली तीर धनुष के सहारे संतालों ने गोरे अंग्रेजों को पराजित किया था। भारत देश 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ, किंतु संताल हूल आंदोलन के कारण अंग्रेजों ने 22 दिसंबर 1855 को ही संतालों के लिए संताल परगना एक प्रांत देकर संतालों को आज़ाद कर दिया था। यह संतालों के द्वारा किया गया एक सफल हूल आंदोलन का एक ऐतिहासिक जीत थी। चूंकि वीर शहीद सिदो मुर्मू के नेतृत्व में हूल आंदोलन का विधिवत शुरुआत साहिबगंज जिला के भोगनाडीह गांव के पांचकठिया नामक जगह से 30 जून 1855 को की गई थी। अतः यही कारण है कि झारखंड सहित बिहार, बंगाल, उड़ीसा, असम व अन्य राज्यों में 30 जून को बड़ी धूमधाम से हूल दिवस मनाया जाता है। साथ ही आदिवासी अपने वजूद को बचाने के लिए फिर से हूल करने का नारा लगाते हैं। हूल दिवस जिंदाबाद, हूल दिवस जिंदाबाद। आज के संदर्भ में हूल का व्यापक मतलब क्या है? क्या सिर्फ हूल दिवस जिंदाबाद का नारा लगाना या फिर सशस्त्र युद्ध? वास्तव में तीर धनुष से लैस होकर हूल आंदोलन की परिकल्पना करना आज के संदर्भ में अपराध और गैर कानूनी है। आजाद भारत में सशस्त्र युद्ध के लिए कोई जगह नहीं है। अब हमारा देश एक गणतंत्र देश है। अब सशस्त्र युद्ध नहीं, जनांदोलन होता है, राजनीति होती है, पार्टी पॉलिटिक्स होते हैं। आजाद भारत में राजनीति और जनांदोलन ही हूल है। आज के संदर्भ में राजनीति और संवैधानिक जन आंदोलन ही हूल है। आजाद भारत में आज कोई हूल क्रांति का मशाल लेकर हूल को सार्थक, जिंदा और व्यापक मतलब के साथ आदिवासी वजूद बचाने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं तो वे हैं salkhan murmu। 30 जून 1980 से लेकर आज तक एक अकेला salkhan murmu आदिवासियों के हासा, भाषा, धर्म, इज्जत, आबादी, रोजगार, चासबास के लिए तथा असम के चाय बगानों में काम कर रहे शोषित पीड़ित आदिवासियों के लिए लगातार लड़ रहे हैं। हूल क्रांति का मशाल या सेंगेल जलाए हुए हैं। उन्होंने पार्टी बदला पर मुद्दों के साथ कभी समझौता नहीं किया। वे चट्टान की तरह अपने राजनीतिक मुद्दों पर अटल और अडिग है। उनका अपना सारा जीवन उन्होंने आदिवासियों को बचाने के लिए कुर्बान कर दी है। वे दिन रात आदिवासियों को जगाने की कोशिश कर रहे हैं। अपने जीवन के इस पड़ाव में भी एक युवा की तरह काम कर रहे हैं। आदिवासियों के प्रति उनका चिंतन और कार्य अनवरत जारी है। हम सबको उनके सामाजिक, लोकतांत्रिक और राजनीतिक विचारधारा को ध्यानपूर्वक सुनने, आत्ममंथन करने तथा उसे अपनाने की बेहद जरूरत है।
और यह समझना है कि वास्तव में हूल क्या है। आज़ाद भारत के संदर्भ में हूल करने या हूल जिंदाबाद नारे लगाने का व्यापक मतलब और हूल करने का संवैधानिक तरीका क्या है। अधिकांश आदिवासी आज भी आधुनिक मुख्यधारा और लोकतांत्रिक विचारधारा से अलगाव व अलग थलग हैं। यही कारण है कि आदिवासी क्षेत्रों में नक्सलवाद और उग्रवाद एक बड़ी समस्या बनी हुई है। कहीं पंचायत चुनाव का विरोध तो कहीं वोट का बहिष्कार, कहीं कस्टमरी लॉ के नाम पर जंगल राज चलाने की कोशिश तो कहीं पत्थलगाड़ी परंपरा के नाम पर लोकतंत्र पर हमला, कहीं voter ID card, Aadhaar card जलाने की घटना तो कहीं पांचवी अनुसूची की गलत व्याख्या कर वंशवाद आधारित स्वशासन के बल पर जंगल राज चलाने की कोशिश, डायन और अंधविश्वास के नाम पर निर्दोष महिलाओं की हत्या तो कहीं स्वशासन व्यवस्था को स्वशोषण जैसा कृत्य, अज्ञानता वंश राजनीति को हेय दृष्टि से देखना आदि अनेक समस्या है। इन सभी समस्याओं का एक ही समाधान है सालखन मुर्मू। आदिवासियों के हासा अर्थात एक भाषा अर्थात संताली, मुंडा, हो, उरांव आदि भाषा के लिए रोजगार अर्थात आरक्षण और नौकरी, इज्जत आबादी अर्थात आदिवासियों की मान सम्मान और घटती आदिवासी आबादी, धर्म अर्थात आदिवासियों के अस्तित्व पहचान के लिए सरना धर्म कोड की संवैधानिक मान्यता। उपर्युक्त तमाम मुद्दों के लिए एक अकेला सिर्फ सालखन मुर्मू ही अदम्य साहस के साथ पिछले 40 वर्षों से लगातार संघर्ष कर रहे हैं। हाशिए पर खड़ा आदिवासी समाज के पक्ष में न कोई पार्टी खड़ी है और न ही कोई आरक्षण खोर कोई आदिवासी नेता। समाज के लिए आरक्षित लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा के सीटों से चुनाव जीतकर सिर्फ अपने पेट, परिवार और पार्टी की गुलामी कर रहे हैं। आदिवासियों के तमाम मुद्दों के साथ सालखन मुर्मू हमेशा राजनीतिक लड़ाई लड़ रहे हैं, जबकि आदिवासियों के इन तमाम मुद्दों के पक्ष में कोई भी राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टी खड़ी नहीं है। यही कारण है कि सालखन मुर्मू को राजनीतिक जीवन में अनेक राजनीतिक समस्याओं का सामना करना पड़ा है। सालखन मुर्मू की राजनीति सिर्फ पार्टी के एजेंडे के पक्ष ही नहीं, बल्कि हमेशा आदिवासी मुद्दों के पक्ष में रहा है, आदिवासी समाज के पक्ष में राजनीति करते हैं, जबकि बाकी अन्य आदिवासी नेता सिर्फ पार्टी की कठपुतली बनकर आदिवासी समाज को धोखा दे रहे हैं। असल में बाकी आदिवासी नेता आदिवासियों के भेष में आदिवासियों को ही कुचलने का कार्य कर रहे हैं। संविधान, कानून और जटिल राजनीतिक समझ से अनजान अधिकांश आदिवासी लोग शोषक को ही पोषक समझ बैठे हैं। यही कारण है कि देश और राज्य के ही नहीं, बल्कि दुनिया भर के आदिवासी विलुप्त हो रहे हैं। किंतु इसकी चिंता करने वाले सालखन मुर्मू के अलावा कोई नहीं है। सालखन मुर्मू न सिर्फ राजनीतिक लड़ाई तक सीमित हैं, बल्कि सामाजिक लड़ाई में भी सबसे आगे हैं। इनके सामने कोई भी आदिवासी नेता आसपास भी नजर नहीं आते हैं। shibu saren, बाबूलाल मरांडी, जोबा मांझी, hemanta saren, चापाई सोरेन कोई नहीं है। ओल चिकी आविष्कारक पंडित रघुनाथ मुर्मू संताल समाज के बहुत बड़े सामाजिक नेता अवश्य थे, किंतु उन्होंने सालखन मुर्मू की तरह सोशल रिफॉर्म की बात कभी नहीं की। स्व. पंडित रघुनाथ मुर्मू संताल समाज में मौजूद सामाजिक बुराइयों पर कुछ नहीं कहा है, न ही सामाजिक बुराइयों की तरफ उन्होंने कभी अपना उंगली उठाया।
उन्होंने ओलचिकी लिपि का आविष्कार किया, उसका खूब प्रचार प्रसार किया और लोगों को संताल समाज बचाने के लिए लिपि अर्थात ओलचिकी लिपि, संताली भाषा और धर्म बचाने के लिए लोगों को आह्वान किया। निश्चित ही यह बहुत बड़ा सामाजिक कार्य था, किंतु उन्होंने सालखन मुर्मू की तरह नशापन, अंधविश्वास, रूढ़िवादी, गलत परंपरा, डायन प्रथा, वंशवाद, स्वशासन व्यवस्था, राज्यविहीन राजनीतिक गलत सोच के बारे में कुछ कहा। आबो दो नॉन पॉलिटिकल कहकर उन्होंने आदिवासी समाज को राजनीतिक व संवैधानिक हिस्सेदारी से वंचित करने का वक्तव्य दिया, जिस कारण से आज भी अधिकांश आदिवासी राजनीति को घृणा की दृष्टि से देखते हैं। आदिवासी संताल समाज को ऐसी नजरिया, दृष्टिकोण अर्थात गैर राजनीति सोच देने का श्रेय कुछ हद तक पंडित रघुनाथ मुर्मू को ही जाता है। पंडित रघुनाथ मुर्मू अपने समय में श्री shibu saren का साथ व समर्थन करते रहे थे। वे दोनों एक साथ मंच भी साझा किया करते थे, किंतु आबो दो समाज रे बाबो राजनीति का विचारधारा को ठूंसकर उन्होंने आदिवासियों के हासा भाषा और धर्म से वंचित करने का एक बड़ा कारण साबित हुआ। चूंकि आज अधिकांश आदिवासी जल, जंगल और जमीन बचाने के लिए संताल हूल दोहराने की बात तो बात बात पर करते हैं, किंतु राजनीतिक हूल या राजनीतिक आंदोलन, धरना प्रदर्शन, रैली, जुलूस आदि में बहुत कम ही नजर आते हैं। तारांकन shibu saren भले ही आज राजनीतिक शिखर पर पहुंच चुके हो, किंतु आदिवासी समाज के प्रति उनका रवैया बिल्कुल अच्छा नहीं रहा है। आदिवासी आरक्षण और झारखंडी डोमिसाइल को बेकार और बकवास कहने वाले shibu saren आदिवासियों का भला कैसे कर सकते हैं? जिस कांग्रेस पार्टी ने उन्नीस सौ तिरानवे में झारखंड को खरीदा और जिस जेएमएम पार्टी ने उन्नीस सौ तिरानवे में झारखंड को बेचा, क्या वे कभी झारखंडियों का भला करेंगे? क्या डोमिसाइल नीति, नियोजन नीति और आदिवासी आरक्षण की बात करेंगे? क्या संताली भाषा को राजभाषा बनाने की बात करेंगे? झारखंड मेरे लाश पर से बनेगा कहने वाले आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के साथ राजनीतिक खिचड़ी पकाने वाले जेएमएम व shibu saren क्या झारखंड राज्य का भला करेंगे? आदिवासियों को आदिवासी हितैषी नेताओं की पहचान करना होगा। आदिवासियों के असली हीरो कौन है, उनको समझना जरूरी है। आदिवासी समाज के लिए salkhan murmu एक असली हीरो है। वे रियल हीरो और रियल फाइटर हैं। आजाद भारत का salkhan murmu ही सिदो मुर्मू है। वे न सिर्फ एक व्यक्ति हैं, बल्कि वे एक विचारधारा हैं। उनके विचारों को अंगीकृत कर ही आदिवासियों को हासा भाषा, धर्म, इज्जत, आबादी, रोजगार, चासबास आदि मिल सकता है। salkhan murmu के विचारधारा ही आधुनिक भारत का हूल है। उनके विचारों को अनुसरण करते हुए तथा उनके विचारों को कार्यरूप देकर आबुआ दिशुम रे आबुआ राज स्थापित किया जा सकता है। salkhan murmu के लोकतांत्रिक, समाजवादी और राजनीतिक विचारों को आत्मसात करके ही वीर शहीद सिदो मुर्मू और बिरसा मुंडा के सपनों को साकार किया जा सकता है।